मुख्यमंत्री भगवंत मान के नेत्रित्व में पंजाब कैबिनेट ने बेमौसम बारिश से किसानों की फसल को हुए नुकसान को देखते हुए केंद सरकार से मौझूदा सीजन में गेहुं खरीद के नियमों में धील देने की मांगी है इस संबन्द में फैसला आज मुख्यमंत्री के नेत्रित्व में पंजाब सिविल सचवालेय में उनके कारियाले में हुई कैबिनेट मीटین में लिया गया बैठक के दोरान कैबिनेट ने केंद सरकार से बिना किसी कमी के मांदंडों में परियाब छूट देने की अपील की ताकि पहले से ही खराब मौसम से जूज रहे राज्य के किसानों को और अधिक परेशानी का सामना न करना पड़े भारी बारिश, तेज हवा और ओलावरिष्टी से गेहूं की पकी फसल को काफी नुकसान हुआ है खेतों में पानी खड़ा होने से गेहूं का दाना भी खराब हो गया है किसानों को हुए नुकसान के मुआवजे में केंद सरकार की हिस्सेदारी बहुत कम है पंजाब सरकार ने हाल ही में 75 प्रतिशत से अधिक फसल नुकसान के लिए किसानों को मुआवजे का अपना हिस्सा बढ़ा कर 15,000 रुप्य प्रती एकर कर दिया है इस बीच कैबिनेट ने केंद सरकार से प्रभावित किसानों के लिए मुआवजा बढ़ाने की भी अपील की